असलाम वालेकुम डियर स्टूरेंट्स यह हमारा HTML सीरिस का 10th lecture है इसके previous lecture में हमने table को create करना सिखा था तो यह उसी का second part है तो आज का topic की तरफ आज का topic में हम देखेंगे के table में कौन-कौन से मज़ीद attributes को हम add कर सकते हैं कौन-कौन से मज़ीद functionalities हम use कर सकते हैं तो उसकी एक brief सा introduction में आपको देती हो table में हम सबसे पहले तो alignment set कर सकते हैं alignment किस तरह की alignments alignments like अगर हमने horizontally align करना है अपने table को like हमने left, right और center में align करना है तो हम एक align का tag use करेंगे horizontal alignment is controlled by the align attribute it can be set to left, center or right जबी हम align attribute को use करेंगे तो हम अपने table को left, center or right कर सकते हैं और इसी तरीके से जब भी हम एक cell में कोई अपना content add करते हैं like एक cell है जिसमें name लिखा हुआ है हमने उसको अभी center, left और right add करना है तो अभी हम align attribute use कर सकते हैं second one is we align we align controls the vertical alignment of cell contents it accepts the values top, middle और bottom vertical और horizontal का तो आपको मेरे ख्याल से idea होगा horizontal हम जो है center, left और right कर सकते हैं और vertical में हमारे पास आ जाता है top, middle और bottom इसको भी हम इसी तरीके से table को top, middle और bottom में add कर सकते हैं और जो हमारे पास content दिखा हुआ है एक cell के अंदर तो उसको भी हम top, middle और bottom में add कर सकते हैं the third one is width width में क्या कह रहे है sets the width to a specific number of pixels or to percentage if width is not specified the data cell is adjusted by the by on cell data इसमें क्या लिखा हुआ है कि अगर तो आप को specific width set करना चाह रहे हैं किसी भी cell की तो वो आप specifically उसे set कर सकते हो लेकिन अगर आप नहीं भी set कर रहे हैं उसे by default रख रहे हो तो जितने एक cell के अंदर data होगा like अगर एक cell है जिसमें name लिखा हुआ है और एक second cell है जिसमें father's name लिखा हुआ है अभी name में सिरफ और सिरफ हम four alphabets use कर रहे हैं डिसाइड कर लेता है जितने alphabets होंगे उतने का वो cell बना देता है अगर आपने कोई specific width add नहीं की हुई fourth one is cell padding cell padding क्या करता है this attribute controls the distance between data in a cell and boundaries of a cell जो भी हमारे पास cell के अंदर data लिखा होता है उसके boundaries को set करता है like हमने name लिखा है name को top से कितना margin देना है left से कितना margin देना है right से कितना margin देना है और bottom से कितना margin देना है यह हम cell padding के जरीए select करते है then आ जाता है हमारे पास cell spacing cells के अंदर कितनी space देनी है आपने एक cell को दूसरे cell से कितना ज्यादा कितनी space पे आपने रखना है कम space देनी है या अगर बिल्कुल ही वो साथ साथ जुड़े हुए है तो आप कह रहे हो कि एक या दो pixel की दरम्यान में space add हो जाए तो वो भी हम cell spacing के जरीए add कर रहते है last पर यह जो हमारे पास two है यह थोड़े से important है जो कि हम बहुत ज्यादा use करते हैं वो आ जाता call span और row span call span का मतलब है कि column को span करना है like हमारे पास हम चाह रहे हैं कि bottom में तो हमारे पास 3 cell ही रहे लेकिन जो हमारे top वाले cell है वहां पर लिखा आजाए like date sheet लिखनी है आपने कोई भी किसी भी किसम कोई भी आप date sheet create कर रहे हो आप चाह रहे हो कि उपर सिर्फ और सिर्फ class का name आजाए कि यह 8th class की date sheet है तो हम क्या करेंगे तीनों बाकी सारे के सारे columns नीचे वैसे यह उपर वाले जो top row है उसकी जितने भी columns है like वह 4 है या 5 है उन सबको span करके एक ही column बना दो और उसके अंदर सिर्फ date sheet लिखा हुआ आजाए मतलब columns को columns की internal boundaries है ना उनको हटा दो बस एक outer boundary set कर दे जो कि एक row में हम different columns add करते है ना तो बस उसमें क्या आए कि एक row बन जाए complete और उसमें जितने भी columns है वो सारे merge होके एक single column बन जाए तो इसी तरह से row span में भी आ जाता है इस attribute work in the same way that it allows a cell to take more than one row यह भी वही काम कर रहा है जैसे यहां पर आप columns में add कर रहे थे तो इसमें क्या आ जाता है rows को आप merge कर देते हो rows की boundaries को खतम कर देते हो और उन सब को merge करके एक ही row बना देते हो यह सब को जब ही हम practical work करेंगे तो आपको अच्छे से समझ रख जाएगी यह सिर्फ एक overview था जो भी सारे attributes हम tables में use कर सकते हैं उन चीजों का I hope आप सब लोगों को अच्छे से समझ रख गई होगी अगर फिर भी कोई क्यूरिया तो आप पूछ सकते हो Thank you